jharkhand से बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि ED ने jharkhand के मंत्री आलमगीर आलम को गिरफ्तार कर लिया है। आलमगीर आलम के सचिव के नौकर के घर से करोड़ों रुपए बरामद हुए थे, जिसको लेकर लगातार ED Alamgir Alam से पूछताछ कर रही थी। कल भी 10 घंटे की पूछताछ ये हुई और आज भी दोबारा से उन्हें ED कार्यालय बुलाया गया था और लगातार पूछताछ की जा रही थी, लेकिन आलमगीर आलम एक भी सवालों का जवाब नहीं दे पाए, जिसके बाद अभी उनकी गिरफ्तारी हो गई है। बड़ी खबर है jharkhand से सामने आ रही है। आपको बता दें कि jharkhand के विकास मंत्री और कांग्रेस के नेता आलमगीर आलम को ED ने आज गिरफ्तार कर लिया। उन पर पूछताछ के दौरान सहयोग नहीं करने का आरोप लगा है। ED ने आलमगीर आलम को आज भी पूछताछ के लिए बुलाया था। लगातार जो पैसे बरामद हुए, क्योंकि आलमगीर आलम के निजी सचिव के नौकर के घर से 37 करोड़ रुपए जो ED ने बरामद किए, उसके बाद आलमगीर आलम से लगातार पूछताछ का जो सिलसिला है वो शुरू हुआ और कल भी उनसे घंटों ED ने पूछताछ की। कई सवाल उनसे पूछे गए, लेकिन सवाल का जवाब वो देना सही नहीं समझ रहे थे। ED को मदद नहीं कर रहे थे। ED के सवालों का जवाब देने में आलमगीर आलम सक्षम नहीं हुए, जिसके बाद आज आलमगीर आलम को ED ने गिरफ्तार कर लिया है। ये खबर jharkhand से आ रही है। आपको बता दें कि आलमगीर आलम के सचिव के नौकर के घर पर 37 करोड़ से ज्यादा का कैश मिला था। इसी सिलसिले में ED ने आलमगीर आलम को बुलाया था, उनसे पूछताछ की थी। ED को लगा कि कांग्रेस नेता जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं, तो अब उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके पहले ED ने 10 घंटे तक पूछताछ की थी। 70 साल के आलम को धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत अपना बयान दर्ज करने के लिए मंगलवार को Ranchi में ED के जोनल कार्यालय में उपस्थित होने के लिए कहा गया था। jharkhand के ग्रामीण विकास मंत्री ने ED ऑफिस में एंट्री करने से पहले पत्रकारों से कहा कि मुझे आज भी बुलाया गया था, इसीलिए मैं आज आया हूं। लेकिन जब वो वहां पहुंच रहे थे तो जब ED उनसे सवाल कर रही थी, क्योंकि जब से आलमगीर आलम के सचिव के नौकर के घर से 37 करोड़ से ज्यादा का कैश बरामद हुआ, तभी से ED के सवालों के घेरे में थे आलमगीर आलम, क्योंकि जो कैश था वो एक नौकर, एक आ, सिंपल नौकर के घर से इतना कैश बरामद होना बहुत सारे सवाल खड़ा करता है, क्योंकि चुनावी माहौल है, ऐसे में 7 फेज में चुनाव हो रहे हैं और उसके ठीक पहले कांग्रेस नेता अब बुरे तरीके से फंस चुके हैं। उन पर ED ने आरोप लगाया है कि जब उनसे सवाल किया जा रहा था तो उसका वो जवाब सही ढंग से नहीं दे पा रहे थे। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही ED ने आलमगीर आलम के निजी सचिव के नौकर के घर छापेमारी करने ईडी पहुंची थी, जहां से करोड़ों के कैश बरामद किए गए। उन नोटों की गड्डी को गिनने के लिए मशीनें बुलाई गई। मशीन से नोटों का जो भंडार था वो गिना गया, जो कि सैंतीस करोड़ से भी ज्यादा का कैश वो सामने आया। और उसके बाद से ही आलमगीर आलम सवालों के घेरे में थे और कल भी उनसे ईडी ने पूछताछ की थी और अब आज भी जब ईडी ने उन्हें बुलाया और वो जब ईडी कार्यालय पहुंच रहे थे उसके ठीक पहले आलमगीर आलम का बयान सामने आया था, जहां उन्होंने कहा था कि आज भी मुझे बुलाया गया है इसलिए मैं जा रहा हूं, लेकिन मैं डरा हुआ नहीं हूं। लेकिन उनसे जो भी सवाल किए गए, जो उनके निजी सचिव के नौकर के घर पैसा कहां से आया, उसके घर इतना पैसा क्यों रखा गया था, किसके पैसे हैं, इससे जुड़े जितने भी ईडी की तरफ से सवाल पूछे गए उसका जवाब आलमगीर आलम नहीं दे पाए और इसी सिलसिले में अब आज उनकी गिरफ्तारी हो गई है। दो दिन से लगातार ईडी पूछताछ कर रही थी, पूछताछ में सहयोग नहीं करने का आरोप इनके ऊपर लगा है और अब इनकी गिरफ्तारी हो गई है। अब आगे देखना होगा कि आगे और क्या कुछ एक्शन लिया जाता है। कोई भी जानकारी आएगी तो उसे आप तक जरूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.